नमस्ते प्यारे बच्चों, कैसे हैं आप सभी? I hope आप सभी बहुत ही अच्छे होंगे। बच्चों, इस वीडियो में हम सॉल्व करने वाले हैं मैथ के कुछ प्रश्नों को और कुछ कॉन्सेप्ट को इस worksheet के थ्रू हम समझेंगे। तो आइए देखिए, सबसे पहले हम देखते हैं पहला प्रश्न जिसमें हमें कह रखा है बार बार तोड़ो। यहाँ पे एक नंबर है 65, इसको सबसे पहले हमें दो टुकड़ों में तोड़ना है। तो हम किसी भी टुकड़े में तोड़ सकते हैं, जैसे कि मान लेते हैं हम पहला जो हमने नंबर लिखा यहाँ पे है वो 40, तो दूसरा क्या होना चाहिए 25, क्योंकि 40 और 25 को अगर हम जोड़ेंगे तो आंसर आ जाएगा 65। ठीक है, अब आगे क्या करना है, इस 40 को यानी 40 को वापस से दो टुकड़ों में तोड़ना है। तो 40 को हम 30 और 10 लिख सकते हैं। सेम ऐसे ही जो 25 है उसको भी हमें दो टुकड़ों में तोड़ना है। तो पहला हम क्या लिख सकते हैं 20 और दूसरा क्या लिख सकते हैं 5। इस तरीके से आप पहले वाले प्रश्न को सॉल्व करेंगे। अब आ जाते हैं हम प्रश्न पहले का ही दूसरा हिस्सा यानी कि बी पार्ट। इसमें हमें कह रखा है कि 102 को दो हिस्सों में तोड़ना है। तो हम क्या कर सकते हैं, हम 100 जमा में 2 लिख सकते हैं और भी टुकड़े बना सकते हैं, जैसे कि 50 जमा में 52, कोई सा भी टुकड़ा जिनको तोड़ने, जिनको अगर हम जोड़ें, दोनों नंबर को जोड़ने पे जहाँ पे 102 आए आप वो सभी टुकड़े यहाँ पर बना सकते हैं। अब इस अगर 100 को आप तोड़ना चाहें आगे तो आप क्या लिख सकते हैं, 80 जमा में 20 या फिर 90 जमा में 10 या फिर 50 जमा 50 भी लिख सकते हैं। ठीक है, अब इस 2 को हमें तोड़ना है तो हम क्या लिख सकते हैं, 1 जमा 1। ठीक है, अब हम सॉल्व करते हैं सी पार्ट को। इसमें नंबर दे रखा है 141। तो पहला नंबर हम लिख सकते हैं 100 और दूसरा नंबर हम लिख सकते हैं 41। ठीक है, अब इस 100 को तोड़ना है तो क्योंकि हमने यहाँ पे 80 जमा 20 लिखा था तो यहाँ पे हम कुछ और लिख देते हैं, जैसे कि 70 जमा में 30। ठीक है, और इस 41 को कैसे लिख सकते हैं, तो हम लिख सकते हैं 20 जमा में 21। ठीक है, तो ये हो गया सी पार्ट सॉल्व हो गया। अब सेकंड क्वेश्चन है, निम्न सवालों का उत्तर लिखिए। तो नीचे हमें कुछ सवाल दे रखे हैं जिनका हमें आंसर लिखना है। तो देखिए, सबसे पहला यहाँ पे हमें कुछ एक लिस्ट दे रखी है जिसमें पहले यहाँ पे कुछ मिठाइयों के नाम हैं, जैसे कि बर्फ़ी, इमरती, गुलाब जामुन, लड्डू, जलेबी और काजू कतली। और यहाँ पे हमें किलोग्राम में उनकी मात्रा दे रखी है। ठीक है, ज-, जैसे कि बर्फ़ी है हमारे पास 25 किलोग्राम, इमरती है 20 किलोग्राम, गुलाब जामुन हमारे पास कितने हैं 30 किलोग्राम है, लड्डू है 18 किलोग्राम, जलेबी है 32 किलोग्राम और काजू कतली है 35 किलोग्राम। ठीक है, अब देखिए, पहला प्रश्न हमसे यहाँ पे पूछा है कि सबसे अधिक मिठाई कौन सी है, यानी इन सब में अगर हम देखें तो सबसे बड़ा नंबर कौन सा है बच्चों, वो है 35 किलोग्राम। और 35 किलोग्राम कौन सी मिठाई है? काजू कतली। तो पहले प्रश्न का उत्तर आ जाएगा काजू कतली। पहले प्रश्न के आंसर में आप लिखेंगे काजू कतली, ठीक है। इसके बाद हम देखते हैं दूसरा प्रश्न कि सभी मिठाइयों की मात्रा बताइए। इसका मतलब है कि जितनी भी मिठाइयाँ यहाँ पे हमें दे रखी हैं हम सभी को आपस में जोड़ लेंगे। कैसे? सबसे पहले हम शुरू करते हैं पहले इकाई वाले नंबर से। तो यहाँ पे हम पाँच जमा में ज़ीरो पाँच ही रहेगा, फिर से ज़ीरो जोड़ेंगे फिर से पाँच रहेगा, इसमें आठ जोड़ देंगे तो आ जाएगा तेरह, तेरह में दो जोड़ेंगे तो आ जाएगा पंद्रह और पंद्रह में पाँच जोड़ेंगे तो आ जाएगा बीस। तो बीस का ज़ीरो यहाँ लिखेंगे और दो ऊपर लिखेंगे। दो जमा दो चार, चार जमा में दो छः, छः जमा में तीन नौ, जमा में एक दस, दस जमा में तीन तेरह और तेरह जमा में तीन सोलह, यानी कि आंसर आ जाएगा एक सौ साठ किलोग्राम। यानी बी पार्ट का जो आंसर है वो आ जाएगा वन सिक्सटी, एक सौ साठ किलोग्राम। अब सी पार्ट में हमें कह रखा है कि सबसे कम मात्रा किस मिठाई की है। तो इनमें से हमें देखना है कि सबसे छोटा नंबर कौन सा है। तो देखिए इन सब में से सबसे छोटा नंबर है अठारह, तो वो कौन सा है बच्चों? वो है लड्डू। तो सी पार्ट में आप लिख देंगे लड्डू, ठीक है। तो सी पार्ट का आंसर हो गया लड्डू, यानी लड्डू की मात्रा सभी मिठाइयों में से सबसे ज़्यादा सबसे कम है। इसके बाद आता है डी पार्ट, जिसमें हमें कह रखा है कि लड्डू और जलेबी की मात्रा किन दो मिठाइयों की मात्रा के बराबर है। तो पहले हम लड्डू और जलेबी की मात्रा देख लेते हैं कि कितनी है। लड्डू है अठारह और जलेबी है बत्तीस, तो 18 प्लस थर्टी टू इन दोनों को अगर हम जोड़ते हैं तो आंसर आ जाएगा पचास किलोग्राम। अब हमें देखना है कि कौन सी दो मिठाइयों की मात्रा को हम जोड़ेंगे तो वो पचास किलोग्राम के बराबर आएगा। तो हम यहाँ पे देख पा रहे हैं कि बीस और तीस इन दोनों को अगर हम जोड़ दें तो आंसर कितना आ जाएगा, पचास आ जाएगा, ठीक है। तो इसका मतलब बीस है इमरती और तीस किलोग्राम है गुलाब जामुन। तो इसका मतलब लड्डू और जलेबी की मात्रा के बराबर जो दो मिठाइयाँ हैं वो हैं इमरती जमा गुलाब जामुन। तो डी ऑप्शन में आप आंसर लिखेंगे इमरती और गुलाब जामुन, ठीक है बच्चों। तो ये थी आज की हमारी maths की worksheet. I hope आप सभी को ये worksheet बहुत अच्छे से समझ में आई होगी। अगर कोई कन्फ्यूजन है तो आप इस वीडियो को दोबारा देख सकते हैं और फिर भी अगर आपको कुछ समझ नहीं आता है तो आप कमेंट सेक्शन में जाके आप क्वेश्चंस पूछ सकते हैं। Thank you.